हेल्पिंग हैंड्स ने कल अपना दस्वास थापना दिवस मनाया इस अफसर के मुक्य अतीथी डॉक्टर राचेंद्रा ग्रवाल थे मंचसीन अतीथियों के स्वागत के पश्चा स्वागत उद्बूधन श्रीमती प्रभामल हुतरा ने दिया संस्था प्रमुक के तौर पर श्रीमती हंसा बेंशा ने संस्था के कामकाश की ना सिर्फ सरहाना की बलकि इसका सारा शेय संस्था के सदस्यों को दिया और अपने उद्बूधन में उन्होंने संस्था की शिक्षा और स्वास सहायता प्रोजेक्ट्स की खुल कर सरहाना की मुक्यती थी डॉक्टर राजेंदर ग्रवाल जी ने भी संस्था के सेवाकारियों के लिए कारेकार्णी सदस्तियों और समाने सदस्तियों का भार व्यक्त किया उन्होंने कहा कि हेल्पिंग हैंड्स आज जबलपुर के लिए गर्व और गौरव बन गया है शहर और बाहर संस्था का नाम गौरव से लिया चाता है ततपश्चा संस्था की सदस्तिता ग्रहन करने वाले नए सदस्तियों को पुष्पुगुच प्रदान कर उनका परीचे और स्वागत किया गया इस क्रम में कल संस्था द्वारा शिक्षा सायता के अंतरगत एक ग्रामीन स्कूल के बच्चों को स्कूल शूस प्रदान किये गए संस्था द्वारा कल दो नए प्रोजेक्ट शुरू किये गए है पहला शिक्षा एवं दूसरा स्वास्त सेवा के लिए शिक्षा के इस नए प्रोजेक्ट को नाम दिया गया है आपकी शिक्षा हेल्पिंग हैंड्स की जिम्मेदारी इस प्रोजेक्ट के अंतरगत ऐसे बच्चों को जो पढ़ने में कुशाग्र है लेकिन उनके मादा या पेता नहीं है क्लास नौवी से बारवी तक ऐसे बच्चों की पूरे चार साल तक फीज संस्था वहान करेगी कारिक्रा में संस्था की अजीवन सदस्था ग्रहन करने वाले संस्था के वाइस प्रेसिडेंट विनूश शर्मा को अजीवन सदस्था का प्रमान पत्रप्रदान किया गया अंतमे संस्था के सदस्तियों का जन दिन के काट कर मनाया गया अच्छी बात ये रही कि भारी वर्षा के बावजूद बड़ी संख्या में सदस्तियों उपस्थित रहे पीबीसी के लिए जबलपुर से प्रदीब सच्च देवा के रेपोर्ट